नमस्कार, स्वागत है आपका CNEWS Bharat में। मैं हूं आपके साथ ज्योति श्रीवास्तव। congress नेता और नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी इन दिनों अपने तीन दिन के अमेरिकी दौरे पर हैं, जहां वो एक अलग अंदाज में नजर आ रहे हैं। बीते दिन भी उन्होंने Washington डीसी की George town University में छात्रों से मुलाकात की थी, जिसकी तस्वीरें भी सामने आई थी। साथ ही उन्होंने पीएम मोदी पर भी निशाना साधा था। वहीं अब राहुल की एक फोटो वायरल हो रही है, जिसमें वो भारत के दुश्मन के साथ मुलाकात करते दिख रहे हैं। जी हां, राहुल गांधी ने अमेरिकी सांसदों के एक प्रतिनिधि मंडल से मुलाकात की। इस मुलाकात की कुछ तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल हो गई, जिन पर विवाद हो गया है। इन तस्वीरों में राहुल गांधी के साथ भारत विरोधी ilhan omar नजर आ रही है, जिसे लेकर अब BJP ने राहुल गांधी पर निशाना साधा है। देखिए हमारी ये खास रिपोर्ट। america दौरे पर गए congress सांसद राहुल गांधी ने मंगलवार को अमेरिकी congress के सदस्यों और बाइडेन प्रशासन के अधिकारियों से मुलाकात की। राहुल की ये मुलाकात Washington डीसी में हुई। इस दौरान ilhan omar भी मौजूद रही। ilhan omar कोई और नहीं बल्कि पाकिस्तान की हितैषी और भारत की दुश्मन मानी जाती है। उन्हें हमेशा भारत विरोधी भाषण देते देखा गया है। ilhan omar america की विवादित चेहरा रही है। वह मोदी सरकार की कई नीतियों के खिलाफ खुलकर बोल चुकी हैं। उन्होंने अनुच्छेद 370 के मुद्दे पर सरकार की आलोचना की थी, जिसके साथ राहुल गांधी की तस्वीरें वायरल हो रही हैं। वहीं राहुल की इल्हान की मुलाकात पर भारतीय जनता पार्टी ने सवाल उठाया है। देखा जाए तो BJP को राहुल को घेरने का एक और मौका मिल गया है। BJP की राष्ट्रीय प्रवक्ता संजू वर्मा का कहना है कि राहुल गांधी सत्ता में आने के लिए उतावले हैं। इसी उतावलेपन की वजह से ही कोई कट्टरपंथी इस्लामिक ilhan omar से मुलाकात कर सकता है। तो वहीं BJP नेता निशिकांत दुबे ने कहा कि लाल घेरे में ये महिला america में डेमोक्रेटिक पार्टी की नेता ilhan omar है, जो खालिस्तान और कश्मीर को अलग देश बनाने का लगातार समर्थन करती है। अभी america में राहुल गांधी जी इसी एजेंडे के लिए समर्थन जुटा रहे हैं। आपको बता दें कि दोनों की ये मुलाकात Washington डीसी में रेबन हाउस ऑफिस बिल्डिंग में हुई। इस बैठक की मेजबानी कांग्रेसमैन ब्रेडली जेम्स शर्मा ने की। इस प्रतिनिधि मंडल में ilhan omar के अलावा senator Jonathan Jackson, senator Ro Khanna, senator Raja Krishnamoorthi आदि लोग शामिल थे। वहीं ilhan omar के बारे में आपको बताएं तो इल्हान अमेरिकी सांसद हैं। वह 2019 से अमेरिकी congress की डेमोक्रेट सदस्य हैं। वे पहली अफ्रीकी शरणार्थी हैं जो चुनाव जीतकर अमेरिकी संसद पहुंची। वे संसदीय सीट पर चुनाव जीतने वाली पहली अश्वेत महिला भी हैं। वे अमेरिकी संसद पहुंचने वाली पहली दो मुस्लिम अमेरिकी महिलाएं में भी शामिल हैं। वह america में अपने इजराइल विरोधी रुख की वजह से जानी जाती हैं। इल्हान ने साल 2022 में पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर का दौरा किया था। इल्हान को उनके भारत विरोधी विचारों के लिए जाना जाता है। उन्होंने पीएम मोदी के अमेरिकी संसद में दिए गए भाषण का बहिष्कार भी किया था। बता दें कि ilhan omar भारत के खिलाफ कई बार विदेशी मंचों से आलोचना कर चुकी हैं। वे भारत को अल्पसंख्यक विरोधी भी बता चुकी हैं। ऐसे में राहुल गांधी ने उनसे मुलाकात करके कहीं ना कहीं अपना ही नुकसान किया है। भारत के लोगों के बीच उन्होंने जो अपनी छवि बनाई है उसका कहीं ना कहीं असर पड़ सकता है। फिलहाल इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की बाकी खबरों को जानने के लिए आप देखते रहिए Cnews Bharat.